दोस्तों, बात करते हैं होंडुरास की। सेंट्रल अमेरिका का एक देश है और पूरे में देखें तो साउथ अमेरिकन कॉन्टिनेंट का एक छोटा सा देश है। वहाँ कल चुनाव हुआ और वहाँ की वामपंथी दल पूर्ण बहुमत की तरफ अग्रसर हो रही है। और इस होंडुरास के साथ साथ हम पूरे के पूरे दक्षिण अमेरिकी कॉन्टिनेंट या यूं कहें तो खासकर लैटिन अमेरिकन के बारे में कुछ बातें करना चाहेंगे। सबसे पहले होंडुरास के बारे में, यहाँ की वामपंथी प्रत्याशी थी Xiomara Castro और तकरीबन बासठ वर्ष की यह महिला पहली बार होंडुरास की कोई महिला राष्ट्रपति बनेंगी। साथ साथ यह भी है कि 2009 के बाद से फिर दोबारा यहाँ वाम की सरकार वापस आएगी। उस समय वाम की सरकार थी और इन्हीं महिला प्रत्याशी के पति जोलिया वहां के प्रेसिडेंट थे, लेकिन वहां पे कू हुआ अमेरिकी सीआईए और बाकी सबों के मदद से और उन्हें अपदस्थ कर दिया गया था। इसके बारे में हम जब लैटिन अमेरिका के बारे में बातें करेंगे तो थोड़ी सी चर्चा जरूर करेंगे। ये अभी तिरपन से चौवन प्रतिशत के बीच में चल रही हैं, जबकि विपक्ष यानी दक्षिणपंथी प्रत्याशी Asfura ये तकरीबन चौंतीस प्रतिशत या उसके आसपास से चल रहे हैं, यानी काफी पीछे हैं। तीस से अधिक तकरीबन तीन दर्जन के करीब प्रत्याशी हैं, मुख्य रूप से ये दोनों हैं। Xiomara के पार्टी का नाम है लिबर, यानी लिबर्टी एंड रिफाउंडेशन पार्टी। विस्तार में ना हम लोग ना जाएंगे, मैं इतना ही कहना चाहूंगा कि होंडुरास एक ऐसा देश है जहां दुनिया में तकरीबन सबसे अधिक वायलेंस है, सबसे अधिक हिंसा है, अनएम्प्लॉयमेंट बेतहाशा है, गैंग वायलेंस जिसकी मैं बात कर ही रहा हूं वह है, और ड्रग ट्रैफिकिंग बहुत जबरदस्त है। यानी कुल मिलाकर यह देश एक बर्बादी की तरफ बढ़ता हुआ देश था और उसके बाद से यहां पे लोगों ने 2009 के बाद से जो गलती थी उसमें सुधारने की कोशिश की है और दोबारा इन्हें राष्ट्रपति बनाने की कोशिश की है, यानी वामपंथी प्रत्याशी को। इनके कई जो वादे हैं उनमें से एक यह है कि यह डायरेक्ट डेमोक्रेसी करेंगी, जिसका उदाहरण मेक्सिको के प्रेसिडेंट लोपेज ओब्राडोर के हैं। यानी कुछ खास मुद्दा हो तो सीधे के सीधे जनता के पास जाएंगे, जनता से उसका अंतरिम चुनाव कराएंगे कि जनता क्या चाहती है, उसी के हिसाब से उसे या तो कानून बनाएंगे या उसे नहीं बनाएंगे।
Anti corruption, employment, housing, anti drug trafficking, ये तो है ही है। साथ साथ इन्होंने यह भी कहा है कि चीन से ये डिप्लोमेटिक रिलेशन करेंगे। इस पे अमेरिका को, को कितनी लगी होगी, कितनी जली होगी, इसका आप अंदाजा लगा सकते हैं। और इस बार चुनाव में जैसे ये लैटिन अमेरिकन देश कर रहे हैं, यूरोपियन यूनियन से वहां से पर्यवेक्षक बुला रहे हैं, ऑब्जर्वर बुला रहे हैं, ताकि इस पर दोष ना लगे कि इन लोगों ने हेराफेरी की है चुनाव में। और करीब सत्तर के आसपास वहां से आए हुए हैं। और इस बार पिछले चुनाव के तुलना में जब कहा गया था कि काफी हंगामा हुआ था, दो दर्जन से अधिक लोग मारे गए थे, और ज्यादा स्पष्ट बहुमत के साथ यह चुनाव जीत रही हैं। बात पूरे लैटिन अमेरिका या साउथ अमेरिका की बात करते हैं तो यह यूएस के लिए, यानी यूएस एम्पायर के लिए, यह उस तरह की चीज थी कि उसके घर की चीज है, जब चाहो तब लात मारो, जब चाहो वहां की सरकार बदल दो। कुछ उदाहरण बताता हूं, जैसे ग्वाटेमाला में जो सरकार थी, जो वामपंथी सरकार थी और अमेरिकी हेजेमोनी को मानने के लिए तैयार नहीं थी, अमेरिकी पूंजी के विस्तार को रोकने की कोशिश कर रही थी, वहां पे कू हुआ, यानी सत्ता पलट दी गई सीआईए और मिलिट्री की मदद से उन्नीस सौ चौवन में, ब्राजील में उन्नीस सौ चौसठ में, चिले में उन्नीस सौ तिहत्तर में, अर्जेंटीना में उन्नीस सौ छिहत्तर में। पिछले करीब डेढ़ दशकों में फिर से लैटिन अमेरिका में Pink Tide के नाम से एक हल्की सी एक लहर चली थी, हवा चली थी, जिसमें कई लैटिन अमेरिकन कंट्रीज में चुनाव के द्वारा ही वामपंथी सत्ता में आए थे। केवल वामपंथी ना कहें, वैसे लोग थे जो कि उदारवाद का विरोध करते थे, जो जिन्होंने नव उदारवाद यानी neo liberalism, neo liberal economy का विरोध किया था, विदेशी पूंजी का विरोध किया था और अपनी क्षमता को खुद बढ़ाना चाहते थे, अपने पास जो भी उनके पास था, वेयर विथॉल था, उसका इस्तेमाल वो खुद करना चाहते थे। और इसमें कई देशों में वो लोग आए थे, जिसका फिर से अमेरिका ने उसका उल्टा किया और 2010-2015 से लेके काफी उलटफेर की उन्होंने, जिसमें कई सारे देश हैं। अब Pink Tide की वापसी आ रही है। Pink Tide मैंने इसलिए कहा दोस्तों, जिसका नाम इसलिए इस तरह से कहें कि वहां के लोग कहते हैं ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी सोशलिज्म या सोशल डेमोक्रेसी, या जिस रूप में कहें, उनकी कई मांगों में, कई तौर तरीकों में यह है कि वह एक स्वतंत्र देश है, उनकी अपनी सॉवरेंटी है, वो अमेरिकी छत्र छाया में नहीं जिएंगे, पैट्रियटिज्म की हवा चल रही है, नेशनलाइजेशन को बढ़ावा देते हैं, यानी प्राइवेटाइजेशन का खिलाफ करते हैं, जिसके कारण उनके एम्प्लॉयमेंट बढ़ सके, health services, education and housing की व्यवस्थाएं बढ़ सके और बिना बाहरी हस्तक्षेप के एक जीवन जी सके। और ये सब चीजें हुई इसलिए नहीं कि किसी यूएसएसआर का असर है, वो तो खत्म हो चुका है, ना ही तथाकथित समाजवादी चीन या किसी दूसरे देशों का असर, असर है, यह बल्कि वहाँ अपनी परिस्थिति के कारण लोग हंगामा मचा रहे हैं। और इसके कारण बहुत सारे देशों में जहाँ से फिर तथाकथित वामपंथी या ऐसे सत्ता आई है जो कि अमेरिकी साम्राज्यवाद का विरोध करते हैं, उनमें Peru, Chile, Nicaragua, Venezuela, Bolivia, Ecuador, बहुत जगह हंगामा हो रहा है जहाँ से फिर सत्ता पट पलटने की या बदलने की संभावना है। ब्राजील बहुत बड़ा उसमें है, कोलंबिया, यदि ब्राजील सत्ता में वा, में वापसी करता है, वामपंथी खेमे में आता है, लूला फिर से वहाँ के राष्ट्रपति बनते हैं, तो इतना ध्यान रखें कि ब्रिक्स, जिसमें भारत भी हिस्सा है, यूनासूर, आप देख लेना, Union of South American Nations, CELAC, ALBA, जो वहाँ के लोकल रीजनल ऑर्गेनाइजेशंस हैं इंट्रा कंट्रीज के, वो मजबूत होंगे। और इससे अमेरिका काफी दहशत में है, दहशत में है, माफ कीजिएगा। और लैटिन अमेरिका के जो सबसे, साउथ अमेरिका के जो सबसे मजबूत इकोनॉमीज हैं, अर्जेंटीना और मेक्सिको तो ऑलरेडी इंडिपेंडेंट रास्ता अख्तियार कर रहे हैं। ये मत समझना कि वहाँ पूंजीवाद खत्म हो गया, नहीं, ब्राजील भी वापस में आता है तो इन सब की जिनकी मैंने चर्चा की उनकी ताकत फिर बढ़ेगी और अमेरिकी साम्राज्यवाद के पतन में इसका एक बहुत बड़ा हिस्सा होगा। देखिए दोस्तों क्या होता है, कैसे होता है, इतना फिर से ध्यान रखें कि अभी जो लैटिन अमेरिका या सेंट्रल अमेरिका या पूरे साउथ अमेरिका कॉन्टिनेंट में जो हो रहा है या दुनिया के अन्य कई देशों में भी हो रहा है, वह समाजवाद की तरफ अग्रसर नहीं हो रहा है। फिर भी जो हो रहा है वह पूरे जियोपॉलिटिक्स यानी पूरे विश्व भर के जो जियोपॉलिटिक्स है, पॉलिटिकल इकोनॉमी है, उसमें बहुत बड़े बदलाव की संभावनाएं भरी हुई हैं। धन्यवाद दोस्तों।